हरिद्वार में आरोग्य भारती ट्रस्ट और उत्तराखंड आयुर्वेद विश्वविद्यालय द्वारा अखिल भारतीय संभाषा आरोग्यम कार्यक्रम का आयोजन किया गया। वहीं कार्यक्रम में उत्तराखंड के आयुष मंत्री हरक सिंह रावत ने बतौर मुख्य अतिथि की शिरकत की और कार्यक्रम का उद्घाटन किया। साथ ही कार्यक्रम में अनेक आयुर्वेदिक कॉलेजों से आए वैज्ञानिकों और शिक्षकों ने आयुर्वेद की वर्तमान दशा और दिशा पर विस्तृत मंथन किया। वहीं आयुष मंत्री हरक सिंह रावत ने स्वीकार किया कि अभी तक आयुर्वेद के प्रचार प्रसार के लिए जितना बजट मिलना चाहिए, उतना बजट नहीं मिलता। लेकिन केंद्र और राज्य सरकार प्रदेश में आयुर्वेद के प्रचार प्रसार के लिए काम कर रही है। साथ ही गंगा तट पर इस तरह के कार्यक्रम आयोजित होने से निश्चित रूप से आयुर्वेद से सही दिशा मिलेगी।
ये बात जो चर्चा में आई है, ये बात सही है कि अभी तक जितना बजट की व्यवस्था आयुष मंत्रालय के होनी चाहिए थी, उतनी नहीं हो पाई है। लेकिन आयुष मिशन के तहत भारत सरकार के स्तर पर और अब धीरे धीरे प्रदेश में भी आयुष मंत्रालय पर बल दिया जा रहा है और ये निश्चित रूप से गंगा के किनारे हरिद्वार जैसे और गुरुकुल जैसे देश के जो जनक कह सकते हो आयुर्वेद की, उसमें अगर हम पूरे देश के वैज्ञानिक, चिकित्सक आयुर्वेद का पेपर पढ़ते हैं, शोध पत्र पढ़ते हैं और कुछ चर्चाएँ करते हैं, तो निश्चित रूप से ये आयुर्वेद के लिए एक वैज्ञानिक तरीके से आगे चलने का एक रास्ता प्रशस्त हो रहा है।
वहीं छात्रों की फीस बढ़ोतरी और BMS कॉलेज प्रबंधन विवाद पर पहली बार आयुष मंत्री ने बात की। आयुष मंत्री का कहना है कि सरकार ने सभी कॉलेजों को उनकी मान्यता रद्द करने का नोटिस जारी कर दिया, लेकिन सरकार को छात्रों और कॉलेज से जुड़े शिक्षकों के भविष्य को भी देखना है, इसलिए सरकार अभी कोर्ट के आखिरी फैसले का इंतजार कर रही है।
और अभी क्योंकि अंतिम निर्णय नहीं आया हाईकोर्ट से, अभी अंतिम निर्णय माने हाईकोर्ट से नहीं आया, जब अंतिम निर्णय आ जाएगा तो फिर तो जो भी अंतिम निर्णय मान्य न्यायालय का होगा, क्योंकि कॉलेज भी मान्य हाईकोर्ट में गए, छात्र अवमानना के लेकर कॉलेज में गए, और जो भी अंतिम निर्णय मान्य न्यायालय का होगा।
सरकार अभी कोर्ट के अंतिम निर्णय जो हुआ उसका इंतजार में है।
नहीं, क्योंकि हमने तो जितना हमारा कर्तव्य था उतना हमने पूरा कर लिया, लेकिन हमने नोटिस भी दे दिया हम आपकी मान्यता खत्म कर देंगे, लेकिन अब एक सरकार के रूप में हमने मान्यता समाप्त की तो जो छात्र इसको लेकर हाईकोर्ट में उनका भविष्य तो खराब होगा ही होगा, लेकिन जो छात्र अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस में जो लगभग छः हज़ार छात्र हैं और इवन के जो कॉलेजेस में तीन सौ के आसपास हर कॉलेज में शिक्षक और कर्मचारी काम करते हैं, सबका भविष्य और हर हर सौ साठ सीट के कॉलेज में साठ बेड का हॉस्पिटल भी होता है।
आपको बता दें कि बीते कुछ समय पहले छात्रों और BMS कॉलेज प्रबंधन विवाद काफ़ी चर्चा में था। हज़ारों छात्र काफ़ी दिन तक सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे थे, जिसमें कई बार पुलिस और छात्रों के बीच झड़प भी हुई थी। इतना ही नहीं, छात्रों ने आयुष मंत्री पर भी दोषी कॉलेजों के खिलाफ कार्रवाई न करने का आरोप लगाया था। कई दिन तक चल रहे विरोध प्रदर्शन में आखिर छात्रों की जीत हुई और सरकार ने छात्रों को दोषी के खिलाफ उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया था। ढेर सारे हंगामे के बीच अब आयुष मंत्री ने खुद इस बारे में बयान दिया और कोर्ट के फैसले को मानने की बात कही। अब प्रदेश सरकार और आयुष मंत्री अपने फैसले पर कितने अडिग रहते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए हरिद्वार से सतीश गुजराल की रिपोर्ट।